इसके बात वाला दिखाऊ अधे यह भी गालना है ठोड़ा और आगे दिखाऊ तो यह यह जिए भी गालना है नमस्कार मैं हुश्वगंती केसे हैं आप तो आज की वीडियो देखते है जहन जी और खेशा जलके नएफ वीडियो आया है अप राधी जूरी जूर रही है अभ अभी तो आए इस वीडियो का देखते इस वीडियो का लिंक डिस्केशन मिल जाएगा जाके आप देखिए तो आए करते हैं वीडियो इस्टार्ट कि यह राजा दो हत्याओं का अरोपी अरी भाइस चोर बावार बावार जो हो हो हा दृफ हो उफ हो मजा गिया कर फिल्लिम मना जें की सितिहास रच देंगे गर्दा उलाव एंगे घडर मचा देंगे सफ रगी तोड़ा विय६्रक दिखाओ थोड़ा सवरा गिदिखाओ अं सिरियोत भररेडा दिखाओं हम भागवान आडाकारिसनन आझे यह भी गाना है। थोड़ाओ आगे दिखाओ बस बस खातम हो गया क्या बात कर रहा है बस इतना ही था है बस कतम मारो हमको मारो हमको जिंदा मत छोड़ा सालो की भाए इसका पूछ मारे इस तरह को पोड़ दिया है बहुत तकलीफ होती है तकाल है ठीक है दोस्तों खैसारी लाली यादो के एक फिल्म का ट्रिलर आया जिसका नाम है अपराधी पता एक ट्रेलर में क्या दिखाया जाता है जो फिल्म का सबसे बेस्ट पार्ट होता है वही चीज ट्रेलर में दिखाई जाती है अपराधी फिल्म का जो ट्रेलर है यह पूरे के पूरे 5 मिनट 13 सेकेंड का ये ट्रेलर है और इस 5 मिनट 13 सेकेंड के ट्रेलर में पूरे के पूरे साघे चार मिनट तक सिर्फ और सिर्फ गाने सुनाए गए यह फिल्म का सबसे बेश्ट पार्ट गाना अमारे आइसा ही दिखाने और गाना भी ऐसा जिसे उनकर मैं पूरी जिम्मधारी के साथ कैसाचता हूं कि इससे वाहियात प्रोड़क्ट मैंने अपने जिन्दगी में कभी नहीं देखा है इसके बाद मैं कुछ नहीं देखना चाहता लाइफ में बाइज़त मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं कि आप लोगे काम करो फिलिम इलिम बनाना बंद करो और गाहा में जाके गोबर उठाओ वो बेश्ट रहेगा फिलिम इलिम बनाना आप लोगों के बस की बात नहीं है हमारे हां क्या हम तो भीखारी फिल्म बनाते हैं जब गाना ही दिखाना था तो एल्बम बना लेते हैं फिल्म बनाने की का जरूरत थी कोई सीमा है कि मतलब कहां तक डुबाना है इंडेस्ट्री को एक कोई तो डेडलाइन होगी ना कि भाई यहां तक डुबाएंगे उसके बाद पिर अच्छी फिल्म बनाएंगे क्या ट्रे सबसे बड़े इस्टारों में से एक हैं यह उनकी फिल्म है घजब बाहर का कोई देखे तो कि यह बड़े इस्टार की फिल्म है तो नए कलाकारों का क्या हाल होता होगा खाली मेकप लगा लेने से या कुछ कर लेने से वाक्टर नहीं बन जाता गलत फ़ेमी में यह जादा क्या परोसा है आप लोगों ने ट्रेलर में गाना ओभी कोई बहुत बढ़िया गाना भी नहीं है कि कोई सुने बिना मरेगा देखो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि फिल्म में कोई कहानी नहीं होगी इसमें चोटे-चोटे पार्ट कुछ ऐसे हैं जिनने देखकर लगता है कि य बाइसा लगता है कि आप लोगों का सिनेमा हाल में इसको रिलीज करने का मूड भी नहीं है एक टीवी पर ही आएगी बाकि इस फिल्म में किसने क्या और कैसी आपिंग की है बाई उस पर तो बाती मत करो मुझे लगता भी नहीं किस फिल्म में कोई अक्टर भी है सब चूल क्या बना क्या रहे हो यार कुछ तो समझ में आए तक लीफ होती है क्या बना रहे हो क्यों बना रहे हो किसके लिए बना रहे हो हर इंड़स्ट्री हर फिल्म के बार कुछ में कुछ नया एक्सपेरिमेंट करती है कुछ में कुछ नया लेकि आती है और अपनी इंड़स्ट्री को और अपने काम को इंप्रूब कर रहे हो लोग दिन पर दिन एक वोजपूरी है जो दिन पर दिन डाचाओ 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 नीचे ही जा रहा है ऐसा लगते है कोई बैग गयर में गाड़ी चला रहा है पंद करो हाथ जोड के मैं पुझारिश करता हूँ माना कि चलो वोजपूरी में इतने संसाधन नहीं है तो रियलिस्टिक कहानी के उपर फिल्म बनाओ ना गैंग सोफ वासेपूर देगे हो उस टाइप का कुछ बनाओ उसमें तो ज्यादा एक्यूब्मेंट मसिनेरी रोपोप की जरौत पढ़ती नहीं है तो ऐसा कुछ करने के लिए उतने संसाधन होने चाहिए उतने वीकल्स होने चाहिए उतनी मिसनीरी होनी चाहिए उस लेबल का कैमेरा होना चाहिए कैमेरा मैन होना चाहिए डारेक्टर होना चाहिए एडिटर होना चाहिए तब देखने में मज़ा आता है काइन मास्टर में वीडियो एड डाउनलोड किया और उसी में से काड़ चाट करके ट्रेलर बनाके डाल गिया इसे एडिट होता है ट्रेलर के बारे में बात करने के लिए ज्यादा कुछ है नहीं और इमांदारी से मैं अगर अपनी राय बताऊं तो मुझे ये ट्रेलर बिलकुल पसंद नहीं आया इससे अगर ये किसी फिल्म का ट्रेलर है तो मैं हाथ जोड़ के आप से एक ही बात कहूंगा अगर ये फिल्म का ट्रेलर है मिसमें खाली गाना दखाया गया है अब पता ना केसा है कैसा नहीं आप लोगों देखिए तब तक ले चलते हैं और मेरा चैनल के लाइक सब्सक्राइब को देखिए अफद तक लोगे लोगे बाया जाजाजाएएँ